हाई गाईज वेल्कम यूर फेवर्ट वीटू चैनल पेशल केर और जर्ट है गाईज फ्रेंज आज मैं आपके लिए एक स्कीन टाइटनिंग मार्क्स दिखाऊंगे मेरे बहुत सरे फ्रेंड इसके लिए रिक्विस्ट किया है इनका भी स्कीन लूज हो गया है वो कैसे अपना स्कीन को फिर से टाइटनिंग करेंगे अपना स्कीन को जबान बनाएंगे यॉंग न लूप मिलेगा उसके उपर में आज एक मार्क्स बना के दिखाऊंगे को यह मार्क्स फिल्ट बहुत ही अच्चा है बहुत सरा हम लोगा एक हैविट के वजए से हम लोग का स्कीन को लूज कर लेते हैं जैसा के हम लोग जब कार से अपने पेस को पोशते हैं तो नीचे तरब खीज को फोशते हैं, ऐसा दिखाःते हैं बहुत सरे ऐसे बिफिर्ट है अपने स्कीन के ऊपर एक जमी ध्यान नहीं लेते जब एकदम स्कीन लूज हो जाता है तब ख्याल में आता है हाँ मेरा स्कीन तो उमर से जादा है एजेट दिख रहा है तो इस सभी के में अभी से फ्रेंज आप इस माउस को ट्राइ करेंगे त तो आपका स्कीन टाइटन बना रहेगा और उसके साथ ही साथ जिनका स्कीन लूज हो गया है वो भी इसको यूज करेंगे तो आपका स्कीन पहले जैसा फिर से इस टाइटन हो जाएगा और जवान ही बन जाएगा तो चलिए फिर देख लेके इसको बनाया कैसे जाता है और इसको कैसे अप्लाई किया जाता है प्रिस मैं इसको बनाते अपनी उपर भी ट्राइ करके दिखाऊंगी इस वीडियो को देखने से पहले जोलो मुझे फर्स टाइम देख रहे हैं देखी मेरी वीडियो के नीचे एक नेट कवर का बटन आ रहा है उसको क्लिक कीजिए और मु इसके वीडियो अप्लोड करूंगी उसके तुर्ट बादी आपके पास एक नोडिकेशन पहुँच जाएगा और सब्सक्राइब करना फ्रेंद एक दमी फील है इसके लिए आपको कुछ भी पे दिखाने के लिए और सब्सक्राइब करेंगे तो फ्रेंस आपके साथ मेरा बन जाएगा आप कोई भी व्यूटी रिलिटेट जानगर ही लेना चाहेंगे उससे मैं जलू कोशिश करने उसके वीडियो बना के आपको दिखाने के लिए तो आज के वीडियो में हम लोग देख लेते हैं कैसे आप अपने स्टीन प्रोम को टाइटल करेंगे तो इसके ल जितना आपको लगे वह आप ले सकते हैं और उसको थोड़ा सा पानी से राद भर भी यो के रखिए और सुबह उठके उसको पीस लीजिए यह देखिए यह मेथी का पीसा हुआ पेस्ट है और आपको लेना है एक अंडा एक अंडे का एग वाइट जो है एग वाइट आप आप Consult firm पैक को बना लेते हैं been Factcure को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर यूजड किया है मेथी का पेस्ट मेथी का पेस्ट फिंस आपका स्कीन कहों टाइटिन करेगा और उसके साथी साथिसाथ आपका स्कीन में कोई भी बैक्ट्रियल एफेक्ट है तो उसको दूर भगा एक एंटीबैक्टिरियल भी है आपके स्कीन में मुहासे है यानि एक्नेपिंपिल का प्रॉब्लम है तो उससे भी ये राहत देगा एक white fence आपका skin tone को tighten करने में help करेगा और मुल्कानी with difference आपका skin को brighter और fairer बनाएगा यह आपका skin में जो dead cell है उसको remove करेगा और आपका skin का excess soil को भी remove करने में help करेगा तो अभी चली मैं pack को बना लेती हूँ pack बनाने के लिए एक चमच मेथी दानी का paste लेना है और इसमें आपको दो चमच एक white add करना है और मुल्कानी मिट्टी add करना है एक चमच और इसमें थोड़ा भी पानी add नहीं करके इसको अच्छे से mix कर लेना है यह face pack friends बहुत ही अच्छा है इसको लगाते ही आप मैसूस कर पाएंगे आपका skin tone tighten हो रहा है आपका loose skin में एक खीचा पैन आपको मैसूस होगा इसको जरूर ट्राइ कीजिए और इसका benefit लीजिए इसको अच्छे से mix होना है उसके बाद ही आप इसको apply कीजिए यह skin tightening face pack मेरा ready है अभी मैं इसको अपने उपर apply करके दिखाऊंगी और इसका instant result आप देख पाएंगे तो चलिए friends देख लेते हैं अभी मैं यह skin tightening face marks को apply करूंगी यह face marks friends skin tightening के लिए बहुत ही अच्छा है आपका skin lose हो गया है तो एक ही दिन में आपके skin में एक खीचा पहन मैसूस कराएगा इसके लिए friends इस पैक को आपको full dry करना है यानि इस पैक को apply करने के बाद आपका skin में यह full dry जब हो जाएगा तभी आपको remove करना है और इसको remove करने का एक अलग process है ओ भी मैं आपको दिखा दूंगी यानि इसको rub नहीं करना है यह जब full dry होगा इसको कैसे remove करना है वो मैं वीडियो में आपको दिखाऊंगी और friends इस पैक को आपको थोड़ा थीकी करके apply करना है यानि एक मोटा layer करके आपको apply करना है यह जब सूखते रहेगा यानि थोड़ा थोड़ा जब dry होते रहेगा तब आप feel कर पाएंगे यह पैक आपका skin को tighten क कर रहा है बहुत ही effective है इसको जरूर यूज कीजिए जिनका भी skin lose होने को आया है या lose हो चुका है या जिनका A30 plus है उनके लिए बहुत ही अच्छा है इस पैक को मैंने देखिए apply कर लिया है अभी मैं इसको full dry होने के लिए रख दूंगे और उसके बाद इसको आपके सामने रिमूब करके दिखाऊंगी यह देखिए फ्रेंस मेरा पैक अभी full dry हो गया है यह देखिए मैं touch करके आपको दिखानी हूँ यह देखिए पूरा dry है मेरे हाथ में ने चीपक रहा है ऐसे full dry कर लेना है उसके बाद थोरा सा पानी से आपको पैक को फिर से soft बना लेना है यह पैक जब soft हो जाएगा देखिए मैं अच्छे से इसको soft कर रही हूँ ताकि फिर से pack soft हो जाए और उसके बाद आपको एक कोई भी कपरा या कोई रुमाल जो fresh हो ऐसा उसको पानी में भिगो लेना है और ऐसे अपने face का जो भी pack है उसको ऐसे remove करना है देखिए मैं जैसे remove कर दो लेना है और इसके बाद आपको normal water से फिर से दो लेना है आपने चाहिरे को मैंने दो लिया है अभी मैं इसको पोस्ट भी रही हूँ पोस्टने के बाद इसका full and final result आपको देखने को मिलेगा यह देखिए मैंने पोस्ट लिया है मेरा स्कीन देखिए पहले से कितना bright लग रहा है और मेरा स्कीन में एक खीचापन भी आया है और मेरा स्कीन एकदम बे कीजी और इसका benefit लेजिए विडियो के कैसा लगा अच्छा लगा ना अच्छा लगा तो जरू ट्राइब लेजिए और मेरे विडियो को एक लाइक जैओ बहुत सारे एकर नियुक्त के साथ आप एसको श्यार भी कर सकते और मेरे चैनल को एक तो एक छाएब्स करेंगे और आगे से मैं और भी अच्छा अच्छा वीडियो रिसर्ट करके आपके लाती रहूँ ओकर तेस्स, थेक्स पर वाचिए, बाई and टेक केर कर दो खड़िक, इबान कर वाचिए, जीश थेखकी अच्छाँ, बाला चीजास में पृद़ चलिया, फो च्छैदू, बाला शच्छा स्वया छान केज़ माराउ, इच गान के टान केक्सष पर रहूँ है, बाले टेक में आए copताव, ये जीज़ की देखर के बाले हूetic तेस झाल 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 झाल